सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब एक और नई वीडियो में तो आज हम जो है पैरानोइड एंड्राइड कस्टम रॉम को फ्लैश करने वाले साथ इस रॉम के कुछ फीचर देखने वाले जो बेज एंड्राइड 10 और सी एफ एडिशन पर तो मैंने इसको फोन ने फ्लैश क तो कैमिरा आप काफी ओल्ड है इस रॉम में लें विभले सकते हैं कि अदर कैमेरा से जैसे जी कैम यहां पर यूज करते है यहां पर यहां पर इसमें रेट्रो मुजिक पिलर मिल जाता है और साथ इसमें इन विल्ट एकुलाइजर मिल जाते हैं तो अलग करने की जरूरत नहीं है अब चलते हैं सबसे पहले नेटवर्क और इंटरेट देख लेते हैं तो इसमें हमें वाइफाइ और दो वोल्टी ऑप्शन मिलाते हैं कोई भी इसमें दिक्क्त नहीं यूज़ करने में लेकिन इसमें वाइफाइ कॉलिंग आप्शन नहीं मिलता है उसके बाद काफी जादा ब्राइट है। कोई प्रॉबलम नहीं जाएंगे सब्सक्राइब है। ऐसे बात बात करूप नहीं करता है। वाल्पेपर तो यह हर एक रोम में हमें देखने को मिलता है Android 10 की तो यह आप यहां पर चेंज कर सकते हैं साथ यहां पर कुछ और यहां पर शॉस्राइब यहां पर फेया सब्सक्राइब आड कर सकते हैं पर करता है और यह पर ऐब खिर दिक्कत नहीं आप कर दो शॉर्प के शॉल रेवरें पर शोडी करता है चैस्यσιमेस अब्टॉां कुछ भीक और यह जग Mb का जो बेज एंडरोट के लिए तो रों में ज्यादा कुछ है नहीं मिलता है क्लीन है और कस्टमाज़ेशन के बहुत कम उप्शन मिल जाता है अब बात करते हैं यहां पर इसके कुछ और बाकी रॉम काफी सिंपल है लेकिन यह वनप्लाइश के लिए काफी स्यादा पॉपल रॉम है तो उनके लिए काफी अच्छा है वीडियो कॉलिंग को ऑप्शन मिल जाता है तो वह भी यहां पर वर्क करता है सिंपल सी रॉम है ओफिशल पर अंड्रोइट कस्टम रॉम जो बेज एंड्रोइट 10 इन डिवाइस के लिए अविलेबल है वन प्लस शाओमी और जैनफोन के लिए आपको मिल जाएंगी तो हर एक रॉम को फ्लैश करने का तरीका अलग है आपका डिवाइस अगर जैनफोन तो जी एप को बिल्कुल भी मज़ ट्राय करना और यहां पर देख सकते हो जो रॉम का साइज है वह 1.14 भी आपको मिल जाता है तो इसमें जोटी पहले से मिल जाते है और आपको जैसको नॉर्मली फ्लैश करना है और डिवूट कर लेना है तो मैंने इसको जैसको फ्लैश क सब्सक्राइब बताना अगर आपके कोई राय या सुझा हो या फिर आपके कोई डॉट्स हो तो भी आप मुझे बदा सकते हो चलिए मिलता है नई वीडियो में एक ने टोपिक साथ तबते के लिए जय हिन जय माराश्रा